हेलो स्टूडेंट, आज हम Math Magic कर रहे हैं। Chapter number 11, page number है 187। Now read instruction number 3, match the following. आपको मैच करना है 50 plus 7 is equal 57। फिर देखिए 50 plus 1 is equal 51, 50 plus 5 is equal 55, 50 plus 9 is equal 59, जो हमने मैच किया है। उसके बाद यहाँ देखिए 59, तो उसमें टेंस और वंस आपको रिकॉग्नाइज करना है। तो 5 टेंस एंड 9 वंस जो यहाँ राइट किया हुआ है तो उसे मैच करो। 54, 5 टेंस एंड 4 वंस जो यहाँ लिखा हुआ है उसे मैच किया। उसके बाद देखिए 55, 5 टेंस एंड 5 वंस, उसको हमने मैच किया। 56, 5 टेंस एंड 6 वंस ये रहा, तो उसको हमने मैच किया। Now student read instruction number 4, write the missing number. अब यहाँ देखिए 3 रो दी है, उसमें कई नंबर लिखे हुए हैं और कहीं नहीं लिखे हैं। जो नहीं लिखे हैं वो मिसिंग नंबर है, उसे आपको राइट करना है। अब देखिए 51 लिखा हुआ है तो 52 लिखा, 53 लिखा, उसके बाद 54 दिया है। नाउ 55, 56, 57, 58 जो हमने राइट किया, जो मिसिंग थे। उसके बाद 59 लिखा हुआ है और 60 60 लिखा। इसी तरह से आपको सेकंड एंड थर्ड रो भी कंप्लीट करनी है, 5151 से लेके 60 60 पे। Okay, now read instruction number 5, put circle around the greatest number. सबसे बड़ा जो अंक मिले उस पे आपको क्या करना है, सर्कल। Now first देखिए 58, 52, 55, तीनों में से कौन ग्रेटेस्ट है, 58, उस पर सर्कल करो। उसके बाद देखिए 51, 54, 53, तीनों में से कौन ग्रेटेस्ट है, 54, उस पर सर्कल करो। उसके बाद देखिए 59, 60, 60 और 56, 56, तीनों में से ग्रेटेस्ट कौन है, 60, 60, उस पर हमने सर्कल किया। उसके बाद देखिए 57, 51, 54, तीनों में से ग्रेटेस्ट कौन है, 57, तो उस पर हमने सर्कल किया। Now read instruction number 6, put triangle around the smallest number. सबसे जो कम अंक है उसको फाइंड करके आपको ट्रायंगल करना है। 53, 56, 60, 60, तीनों में से कौन स्मॉलेस्ट है, 53, उस पर हमने ट्रायंगल किया। उसके बाद देखिए 51, 52, 53, तीनों में से कौन स्मॉलेस्ट है, रिकॉग्नाइज करें, यस 51, तो उस पर हमने क्या किया, ट्रायंगल। उसके बाद देखिए 57, 58, 59, तीनों में से कौन स्मॉलेस्ट है, 57, जहां हमने ट्रायंगल किया। 52, 54, 56, तीनों में से कौन स्मॉलेस्ट है, 52, तो आपको वहाँ ट्रायंगल करना है। Now student read here 7 number की instruction, write the just succeeding number.
सक्सीडिंग यानी क्या? आफ्टर नंबर, ओके, यानी जो नंबर लिखा है उसके बाद का नंबर कौन सा आएगा वो राइट करना है। अभी देखो 54 के बाद 55, 59 के बाद 60 60, 56 के बाद 57 57, 51 के बाद 52 52, 58 के बाद 59 59। उसके बाद यहाँ इंस्ट्रक्शन रीड करें 8 number, write the just preceding number. अब देखिए प्रीसीडिंग यानी उसके पहले का, बिफोर, ओके, जो न अंक लिखा है उसके पहले कौन सा अंक लिखते हैं वो आपको राइट करना है। अभी देखिए 53, 53 के पहले हम क्या लिखते हैं 52, 55 उसके पहले हम क्या लिखते हैं 54, 58 उसका प्रीसीडिंग क्या होगा 57, 57 उसका प्रीसीडिंग क्या होगा 56 और 52 का preceding 51। Now student read instruction number 9, write the middle number. आपको दो नंबर दिए हैं और आपको बीच का नंबर नहीं दिया है, वो आपको फाइंड करके राइट करना है। देखिए 55 और 57 दोनों के बीच यानी मिडल में कौन सा नंबर आएगा 56। अब लोग फिर से आप बोले 55, 56, 57। इसी तरह से यहाँ देखिए 52 और 54 दोनों के बीच में मिडल में कौन आएगा 53, ओके, जो हमने राइट किया। इसी तरह से देखिए 58 और 60 60 उन दोनों के बीच क्या आएगा मिडल में 59 और 54 और 56 उसके मिडल में क्या आएगा 55। Now student try to understand and do it. Have a nice day.